हेलो एवरीवन, मैं राकेश मेहरा आज स्टार्ट करने वाला हूँ calendar टॉपिक। इस calendar टॉपिक के अंदर हमारे पास वेरियस एग्जाम्स में कई तरह के क्वेश्चंस पूछ लिए गए हैं और ये topic railway exam, SSC, MPSC, RP exam के पॉइंट ऑफ व्यू से काफी रहने वाला है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं calendar टॉपिक। तो सबसे पहले मैं इसको आपको बेसिक से पढ़ाऊंगा। बेसिक के अंदर कुछ फैक्ट्स की हम बात करने वाले हैं। तो सबसे पहले देखिए, जब भी हम calendar की बात करते हैं तो बेसिकली दो पार्ट में calendar को डिवाइड किया गया है, एक तो जनरल ईयर में और एक लीप ईयर में। आपको याद क्या रखना है, जनरल ईयर की जगह इसको एग्जामिनर नॉर्मल ईयर भी कह सकता है, नॉर्मल ईयर की भी बात हो सकती है। हो सकता है नॉर्मल ईयर की जगह इसको ये भी कह दिया जाए ऑर्डिनरी ईयर। क्या बोल दिया जाए? ऑर्डिनरी ईयर। तो ये चीज आपको याद रखनी है। आगे बढ़ते हैं यहाँ से, जनरल ईयर में क्या-क्या चेंजेस होते हैं। तो देखो, जनरल ईयर लीप ईयर से किस तरीके से अलग है तो आपको पता होना चाहिए। जनरल ईयर मतलब नॉर्मल ईयर। किसी भी नॉर्मल ईयर में एक साल में 365 डेज होते हैं, यानी कि 365 दिन होते हैं। जब हम बात करते हैं सेकंड पॉइंट पे, तो यहाँ गिवन है in February month we have 28 days, यानी कि किसी भी जनरल ईयर में, नॉर्मल ईयर में फरवरी मंथ की जब बात होगी तो वहां पर टोटल नंबर ऑफ डेज 28 होते हैं। जब हम बात करते हैं which is not divisible by 4, यानी कि जनरल ईयर की जब यदि बात कर ली जाए तो जनरल ईयर कौन से होते हैं, 2001 होता है, 2002 होता है, 2003, 2017 एंड 29 कुछ ही होते हैं। अगर इनको आप 4 से डिवाइड करोगे तो यहाँ पर ये 4 से डिवाइड नहीं हो पाएंगे, ठीक है जी। तो याद रखना कि वह ईयर जो 4 से डिविजिबल ना हो वह कहलाता है आपका नॉर्मल ईयर। उसके अलावा अनदर फैक्ट जो है वो ये है कि यहाँ पर जनरल ईयर में यानी कि नॉर्मल ईयर में 52 वीक्स एंड 1 डे होते हैं, और जबकि लीप ईयर में आप देखोगे तो 52 वीक्स एंड 2 डेज होंगे। फिर से एक बार बता देता हूँ, जनरल ईयर यानी कि नॉर्मल ईयर में टोटल नंबर ऑफ डेज 365 डेज होते हैं, जबकि लीप ईयर में 360 डेज, 366 डेज होते हैं। और फेब मंथ में यहाँ पे गलत टाइप हो गया, यहाँ पे 29 डेज आएगा। तो फरवरी मंथ में 28 डेज होते हैं नॉर्मल ईयर में, जबकि लीप ईयर में 29 डेज होते हैं, जबकि यहाँ पर 4 से डिविजिबल नहीं हो सकता, जबकि यहाँ पर 4 से डिविजिबल होता है। जो भी ईयर 4 से कंप्लीटली डिविजिबल हो जाए, मान के चलो वो एक लीप ईयर है। आप किसी में भी 4 का डिवाइड लगाओगे ये सभी डिविजिबल हो जाएंगे, कुछ भी रिमाइंडर या रिमेनिंग नहीं बचेगा। तो ये क्या होते हैं आपके लीप ईयर होते हैं। यहाँ मैंने बताया था आपको जनरल ईयर में 52 वीक्स एंड 1 डे होता है, जबकि लीप ईयर में 52 वीक्स एंड 2 डेज होते हैं, क्योंकि यहाँ पर आपको पता है 365 की जगह 366 डेज हो गए, तो 365 था तो 1 डे था, 366 आने की वजह से 2 डे आ गए। ओके, आपको एक इंपॉर्टेंट बात याद रखनी है, in normal year we have 1 extra day, in leap year we have 2 extra day. अब ये 1 एक्स्ट्रा डे और 2 एक्स्ट्रा डे की क्या बात हो रही है, तो देखो हम जानते हैं किसी भी वीक में टोटल नंबर ऑफ डेज कितने होते हैं, 7 डेज होते हैं, और जबकि 1 ईयर में टोटल नंबर ऑफ डेज कितने होते हैं, 365 डेज होते हैं। अगर आप 365 को 7 से डिवाइड करोगे तो रिमेनिंग कितना बचता है, 7 से 5 टाइम कट जाएगा, 7 5 थर्टी फाइव, 1 आगे चलेगा, 7 2 जा 14, रिमेनिंग कितना बच गया, 1 बच गया। That is why normal year में 1 एक्स्ट्रा डे होता है।
जब मैं बात करता हूँ लीप ईयर की तो आपको पता है एक सप्ताह में सात दिन होते हैं, जबकि एक वर्ष में एक ईयर में 365 की जगह 366 डेज होते हैं। जब हम बात करें लीप ईयर की तो 366 में आप सेवन का जब डिवाइड करेंगे you will get seven five thirty five, one आगे चले गए सेवन टू ज़ा फोर्टीन, तो रिमेनिंग कितने बच गए, टू बच गए। इस वजह से पॉइंट नंबर फाइव के अंदर हमने टू डे एक्स्ट्रा जो लिखा है इस तरीके से है। तो ये तो रही बेसिक बात जो आप सभी को पता थी। अब आगे बढ़ते हैं कि हमारे एग्जाम में क्वेश्चन किस तरीके से आते हैं, क्या फैक्ट्स होते हैं, क्या क्वेश्चंस होते हैं। तो चलिए आगे बढ़ते हैं यहाँ से। तो अब यहाँ पे आपको मेजरमेंट ऑफ टाइम भी आपको समझना पड़ेगा। आपको पता होना चाहिए टेन ईयर्स के टाइम पीरियड को हम क्या बोलते हैं, डिकेड बोलते हैं। हंड्रेड ईयर्स के टाइम पीरियड को हम बोलते हैं सेंचुरी। जब वन थाउजेंड ईयर्स पूरे होते हैं उसको हम बोलते हैं मिलेनियम। आपने सुना होगा डिकेड मतलब दशक, दस साल जब पूरे हो गए तो आपने वो सुना होगा दशकों से वहां पे एक मेला लगता है, दशकों से वहां पर एक पर्सन रह रहा है, तो वो टेन ईयर्स की बात कर रहे हैं। विराट कोहली जब सेंचुरी मारता है तब आप बोलते हो उसके हंड्रेड रन पूरे हो गए। तो उसी तरह से जब सौ साल पूरे हो जाते हैं तो उसे हम बोलते हैं सेंचुरी ईयर्स कंप्लीट हो गए। अगर एक हजार साल पूरे हो गए, जब, जब आपने देखा होगा ईयर टू थाउजेंड कंप्लीट हुआ था तब लोगों ने कहा था this is millennium year. Millennium का मतलब हो गया जब एक हजार वर्ष पूरे हो गए। तो स्पेलिंग में मिस्टेक मत करना, ये भी यहाँ पर आपको पता होना चाहिए। तो वन थाउजेंड ईयर्स के अंदर हम बात करते हैं तो उसे हम कहते हैं मिलेनियम। अब एक छोटा सा क्वेश्चन आप लोगों से मैं पूछना चाहूंगा यहाँ पे कि हफ्ते का पहला दिन कौन सा होता है, starting day of a week है या फर्स्ट डे ऑफ वीक है? तो बताइए संडे होता है, मंडे होता है। उसी तरह से आपसे पूछा जा सकता है लास्ट डे ऑफ वीक क्या होगा, सैटरडे होगा या संडे होगा। तो उसका आप वीडियो को यहीं पॉज कीजिए और बताइए कि यहाँ पर आंसर क्या रहने वाला है। तो चलिए मैं यहाँ बता देता हूं, हफ्ते का पहला दिन संडे नहीं होता है, हफ्ते का स्टार्टिंग दिन यानी कि स्टार्टिंग डे ऑफ वीक जो होता है वो होता है मंडे। अगर मैं बात करता हूं लास्ट डे ऑफ वीक की तो वो सैटरडे भी नहीं होता, लास्ट डे ऑफ वीक होता है संडे। ठीक है, आपने कहा एमएनसी में सुना होगा कि जहां पर लोग वर्किंग होते हैं वहां पर वीकेंड्स मिलते हैं, तो वीकेंड्स में वो क्या बोलते हैं, सैटरडे एंड संडे बोलते हैं। तो वहां पर आपको उनका हफ्ते में के आखिरी दिनों में छुट्टियां मिलती है, ऑफ मिलता है उनको। और स्टार्टिंग डे ऑफ वीक में यानी कि मंडे से वो काम करना स्टार्ट करते हैं। तो इसी तरह से आप पता लगा सकते हो कि स्टार्टिंग डे ऑफ वीक कौन सा होगा, मंडे होगा, और लास्ट डे ऑफ वीक कौन सा होगा, संडे होगा। होप सो इतनी बात समझ में आ गई होगी। आगे बढ़ते नेक्स्ट की तरफ। नेक्स्ट में हमारे पास गिवन है difference between leap year and leap century. तो सबसे पहले तो मैं आपको लीप सेंचुरी के बारे में बताना चाहूंगा, क्योंकि लीप ईयर तो आपको पता है कि वो ईयर जो फोर से पूरी तरह से डिविजिबल हो उसको तो हम कह देते हैं leap year. What is leap century? जिस भी ईयर के लास्ट में डबल जीरो आते हैं उन्हें कहते हैं लीप सेंचुरी। सेंचुरी मतलब हंड्रेड, हंड्रेड में क्या होता है, दो जीरो ही तो होती है। तो उसी तरह से जिस भी ईयर के लास्ट में दो जीरो आ रही है वो क्या है आपके लीप सेंचुरी है, एट हंड्रेड, ट्वेल्व हंड्रेड। तो आपसे क्वेश्चन ये पूछा जा सकता है एग्जाम के अंदर, और प्रीवियस एग्जाम में पूछा भी गया, फर्स्ट लीप सेंचुरी कब सेलिब्रेट की गई थी, फर्स्ट लीप सेंचुरी। तो देखो फर्स्ट लीप सेंचुरी की यदि अपन बात कर लें तो वो सेलिब्रेट की गई थी जब वो पहली बार फोर हंड्रेड से डिवाइड हुई थी।
लीप ईयर मतलब फोर, सेंचुरी मतलब डबल जीरो। तो पहली बार 400 से जब कोई ईयर डिवाइड हुआ था वो पहला लीप सेंचुरी था। तो आप देखोगे ईयर वन आया, टू आया, ऐसे करते करते थ्री आया, हंड्रेड आया, तो ये भी फोर हंड्रेड से कंप्लीट डिविजिबल हुआ। ऐसे करते करते हाँ one zero one, one zero two करते हुए टू हंड्रेड ईयर आए, वो भी डिविजिबल हुए, थ्री हंड्रेड ईयर आए, वो भी डिविजिबल हुए, ऐसे करते करते फोर हंड्रेड ईयर्स जब पूरे हुए तब ये पूरी तरह से डिविजिबल हो गया फोर हंड्रेड से। तो ये एक लीप सेंचुरी कही गई। तो आपको याद कर रखना है कि पहली लीप सेंचुरी सेलिब्रेट की गई थी ईयर फोर हंड्रेड के अंदर, जब पहली बार चार सौ वर्ष पूरे हुए थे। अगली लीप सेंचुरी कब आएगी? जब अगले चार सौ ईयर आ जाएँगे, यानी कि फोर हंड्रेड के बाद एट हंड्रेड जब ईयर होंगे कंप्लीट, तब सेकंड लीप सेंचुरी आई थी। पहली लीप सेंचुरी तो आपकी चार सौ वर्ष पूरे होने पर। थर्ड लीप सेंचुरी कब सेलिब्रेट हुई थी? जब ट्वेल्व हंड्रेड ईयर्स पूरे हुए थे। और फोर्थ लीप सेंचुरी कब सेलिब्रेट हुई? जब सोलह सौ वर्ष पूरे हुए। और अभी हाल ही में जब ईयर टू थाउजेंड कंप्लीट हुआ था तब फिफ्थ लीप सेंचुरी कंप्लीट हो चुकी थी। अब आपको बताना है कि नेक्स्ट लीप सेंचुरी कब आएगी, तो आपको पता होना चाहिए नेक्स्ट लीप सेंचुरी मतलब चार सौ साल आ गया जो, तो टू थाउजेंड फोर हंड्रेड। क्या आप टू थाउजेंड फोर हंड्रेड जब ईयर आएगा, लीप सेंचुरी जब सेलिब्रेट होगी, क्या आप, मैं, आप या कोई और तब कोई जिंदा रहेगा? नहीं रहेगा, क्योंकि दो हज़ार से दो हज़ार चार सौ मतलब चार सौ साल, तो आपको भी पता है चार सौ साल में आप या आपके आने वाली सेकंड थर्ड जनरेशन वो भी जिंदा नहीं रहेगी। तो यहाँ पर आपको पता होना चाहिए नेक्स्ट लीप सेंचुरी जब सेलिब्रेट की जाएगी उस समय होगा टू थाउजेंड फोर हंड्रेड। अभी हम जिस करंट लीप सेंचुरी में है वो है टू थाउजेंड में है, टू थाउजेंड फोर अभी कंप्लीट नहीं हुई है, इसलिए हम उसको सिक्स नहीं बोलेंगे। हो सकता है आपसे एग्जाम में क्वेश्चन यह भी पूछ लिया जाए कि बताओ कि करंट लीप सेंचुरी कौन सी चल रही है, तो आपको वहां पे आंसर करना पड़ेगा टू थाउजेंड। क्या इतनी बात आपको समझ में आ गई क्या? अगर इतनी बात समझ में आ गई तो हम आगे बढ़ते हैं यहाँ से। तो यहाँ पर अब आपसे क्वेश्चन में ये पूछा जा सकता है कि बताइए आपके सामने ये ऑप्शन दे दिए, इनमें से कौन सी लीप सेंचुरी है। तो लीप सेंचुरी के लिए मैं आपको एक ऑप्शन दूंगा कि इनमें से कौन सा लीप सेंचुरी। क्वेश्चन ये भी है, आपको बोल देगा which one has following the leap century. तो यहाँ पर से आपको बताना है, sorry leap century leap year बोल देगा, लीप ईयर बताना आपको। अब आपके लिए टास्क डिफिकल्ट जब हो जाती है जब आप 600 में 4 का डिवाइड दोगे तो ये भी डिविजिबल है, 1400 में सिक्स, फोर का डिवाइड दोगे तो ये भी 4 से डिविजिबल है, 1800 में जब आप 4 का डिवाइड करोगे तो ये भी डिविजिबल है, 2400 में 4 का डिवाइड करोगे तो ये भी क्या है, डिविजिबल है। आपसे एग्जामिनर ने क्या कहा कि जी ये चार ऑप्शन हैं और इनमें से आप हमको बताएंगे कि कौन सा लीप ईयर है, लीप ईयर है, लीप सेंचुरी तो सारी है, ठीक है जी। तो अब ये आपको बताना है, तो मैं चाहता हूं थर्टी सेकेंड्स लो, सोचो और मुझे बताओ कि इनमें से लीप सेंचुरी कौन सी रहने वाली है।
ठीक है जी, तो यहाँ पर आपको लीप सेंचुरी नहीं लीप ईयर बताना है। इसको मैं यहाँ से क्लियर कर देता हूँ ताकि आपको समझाने के लिए मेरे पास अच्छा खासा स्पेस हो जाए। चलिए, तो अब यहाँ पर मैं आपको बताता हूँ इनमें से लीप ईयर कौन सा है। तो सबसे पहली बात, अगर 600 की बात करें तो ये लीप ईयर तो हो सकता है, लेकिन ये लीप सेंचुरी में कंसीडर नहीं हो पाएगा, क्योंकि लीप सेंचुरी का कॉन्सेप्ट क्या होता है, ये परफेक्ट लीप सेंचुरी तभी कहलाएगी जब ये फोर के साथ में 400 से भी डिविजिबल हो। फोर से डिवाइड करोगे तो हो जाएगा, लेकिन 400 से जब हम इसको डिवाइड करेंगे, टू जीरो से टू जीरो कैंसिल आउट हो गया, बच गए six by four, two three जा सिक्स, टू बाई टू टू जा फोर, तो ये पूरा पूरा डिवाइड नहीं हो पाया, तो ये लीप ईयर नहीं कहलाएगा। अब इसके बाद में जब मैं 1400 के पास जाऊंगा तो मुझे देखना है क्या ये फोर से और 400 से प्रॉपर डिविजिबल है या नहीं है। तो यहाँ पर फोर से तो डिवाइड हो रहा था, लेकिन 400 से परफेक्टली डिवाइड नहीं हो रहा है। टू जीरो से टू जीरो कैंसिल आउट हो गए, टू सेवन जा फोर्टीन, टू टू जा फोर, तो ये भी पूरी तरह से डिवाइड नहीं हो पाया। अगर मैं 1800 की बात करता हूं और मुझे फाइंड आउट करना है इनमें से कौन सा लीप ईयर है, ये एग्जाम में क्वेश्चन पूछे गए गाइस, तो आपको देखना होगा फोर के साथ में वो 400 से भी डिविजिबल होना चाहिए। तो फोर से तो डिवाइड हो गया पूरा, लेकिन 400 से जब मैंने चेक किया तो फोर वन जा फोर, फोर फोर जा सिक्सटीन, रिमाइंडर अभी भी टू बच रहा है, तो ये भी आपका लीप ईयर नहीं कहलाएगा। उसके बाद में 2400 की यदि हम बात करें तो ये फोर से भी डिविजिबल है और 400 से भी डिविजिबल है। कैसे? दो जीरो से दो जीरो कैंसिल आउट हो गए, फोर वन जा फोर, फोर सिक्स जा ट्वेंटी फोर, तो यहाँ पर रिमेनिंग कुछ भी नहीं बच रहा भाई, सीधा डिवाइड हो गया ना, फोर सिक्स जा ट्वेंटी फोर, तो यानी कि ये आपका लीप ईयर होगा। तो इन सब के अंदर से ये लीप ईयर नहीं है, ये लीप सेंचुरी के अंदर है, लेकिन लीप ईयर की यदि हम बात करें तो जिस भी ईयर के लास्ट में डबल जीरो आता है तो आपको फोर के साथ में फोर हंड्रेड से भी चेक करना पड़ेगा, वॉट एवर वो ईयर कोई सा भी हो। तो आपको ये बात समझ में आ गई होगी, उम्मीद है आगे बढ़े यहाँ से। क्वेश्चन में नेक्स्ट हमारे पास में गिवन है कि अब देखो एग्जामिनर जो है आपसे जो क्वेश्चंस पूछेगा on the behalf of years पूछ लेगा, ईयर्स के बिहाफ पर भी काफी सारे क्वेश्चन बनते हैं, मंथ्स के बिहाफ पे क्वेश्चन पूछेगा, डेट्स के बिहाफ पर, डेज के बिहाफ पर, फैक्ट्स, डेट ऑफ बर्थ। अब डेट ऑफ बर्थ में सपोज करो मैं कहता हूं आज डेट है यहाँ पे ट्वेंटी वन दिसंबर, ठीक है, ट्वेंटी वन दिसंबर होते ईयर कोई सा भी ले लो, सब सपोज करो हम ले लेते हैं टू थाउजेंड एंड एटीन ले लेते हैं, दो हज़ार उन्नीस, बीस, कुछ भी ले सकते हो आप, दो हज़ार बाईस ही क्यों ना लो, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। मैंने कहा एक पर्सन जिसकी डेट ऑफ बर्थ कुछ ही है, तो आपसे पूछा जा सकता है कि बताओ ये जो पर्सन है, ये जो पर्सन है, इस पर्सन की डेट ऑफ बर्थ में ये व्यक्ति आज कितने साल का है, ये तो हम बता लेंगे, कितने महीने का और कितने दिन का हो चुका है, ठीक है। यहाँ पर आप अपना खुद का डेट ऑफ बर्थ भी रख के देख सकते हो। और आपसे पूछ लेगा, रेलवे एग्जाम में डेफिनेटली पूछा जाता है कई बार, जब आप फॉर्म भरते हैं तो आपसे पूछेगा कि पर्सन की डेट ऑफ बर्थ क्या है, तो बता लोगे, ईयर आप बता लोगे भाई चौबीस साल का है, पच्चीस साल का है, छब्बीस साल का है, बता लिया आपने। लेकिन जब पूछेंगे कितने महीने, तो थोड़ा सोचना पड़ेगा, और कितने दिन, फिर तो आप अटक ही जाओगे। तो ये वाला फंडा भी आप इसके अंदर पढ़ोगे जो कैलेंडर के अंदर काफी क्वेश्चन पूछ लिया थे।
प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस के अंदर फन और फैक्ट्स की बात कर ली जाती है। पिछले एग्जाम में जो क्वेश्चंस पूछे गए हम उनको भी सॉल्व आउट करने वाले हैं। और हो सकता है आपसे पूछ ले what is the full form of, जैसे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पूछा कि मुझे अभी याद आ रहा है, what is the full form of BC, what is the full form of AD. तो बीसी में कोई दिक्कत नहीं है, बिफोर क्राइस्ट, यहाँ पर आप लोग इजीली बता पाओगे कि इसका फुल फॉर्म कुछ ये होता है। अब हम बात करते हैं एडी की। 90% बच्चों को जब भी मैंने क्लास में पढ़ाया टॉपिक तो उन्होंने हमेशा गलत जवाब दिया, और वो जवाब क्या दिया है, आफ्टर डेथ, ईसा मसीह के जन्म से पूर्व और ईसा मसीह की डेथ के बाद। तो ये इसका आंसर नहीं होता है। एडी का जो फुल फॉर्म होता है वो होता है एनो डोमिनो। एनो डोमिनो भी कहते हैं इसको, कई जगह पर एनो डोमिनी भी आपको लिखा हुआ मिलेगा। तो आपको देखना ऑप्शन में क्या गिवन है, ठीक है जी। तो एक बेसिक बात मैंने आपको यहाँ पर बताई है। अब यहाँ पर ऐसे बहुत सारे क्वेश्चंस आप पूछे गए प्रीवियस ईयर के अंदर जहाँ पर आपको लगेगा ये तो मुझे आता है, लेकिन कई बार जब हम उनको वास्तव में सॉल्व करने बैठते हैं तो उनके आंसर नहीं आ पाते हैं। तो मैनी मोर फैक्ट्स हैं। तो जैसे कि हमने अभी क्या क्या पढ़ा है यहाँ पे, आपने देखा स्टार्टिंग में स्टार्टिंग डे ऑफ वीक की हमने, तो हमने बात क्या करी, स्टार्टिंग डे ऑफ वीक की हमने बात करी कि जो होता है मंडे होता है। लास्ट डे ऑफ वीक की हमने बात करी वो क्या होता है, संडे होता है। टेन ईयर्स को डिकेड बोलेंगे, हंड्रेड ईयर्स को सेंचुरी कहा जाता है, थाउजेंड ईयर्स को मिलेनियम कहते हैं। तो एक बात ये हो गई। उसके अलावा ये आपको फैक्ट्स जरूर पता होने चाहिए। किसी भी नॉर्मल ईयर में जो टोटल नंबर ऑफ डेज होते हैं 365 होते हैं, जबकि लीप ईयर में 366 डेज होते हैं। फरवरी मंथ में 28 डेज होते हैं, जबकि लीप ईयर में फरवरी मंथ में 29 डेज होंगे। जनरल ईयर में यानी कि नॉर्मल ईयर में कोई भी ईयर जो 4 से डिवाइड नहीं होगा वो नॉर्मल ईयर कहलाता है, और जो भी ईयर 4 से डिवाइड हो जाएगा वो आपका लीप ईयर कहलाएगा। जनरल ईयर में 52 वीक्स बावन सप्ताह और एक दिन होते हैं, जबकि लीप ईयर में लीप वर्ष में बावन सप्ताह और दो दिन होते हैं। जनरल ईयर के अंदर वन एक्स्ट्रा डे होता है। कैसा आया भाई, जनरल ईयर के अंदर 365 डेज होते हैं और टोटल नंबर ऑफ डेज होते हैं इन अ वीक में सेवन होते हैं। सेवन से जब मैंने डिवाइड लगाया तो वन आ गया। देखो इन उस पूरे फैक्ट के अंदर जो कीवर्ड नंबर फाइव है ये बहुत इंपॉर्टेंट है। बाकी आप याद रखो चाहे मत रखो, लेकिन ये फाइव नंबर वाले पॉइंट जरूर याद रखना, क्योंकि आगे के आने वाले क्वेश्चन इसी पॉइंट के बिहाफ पर सॉल्व होने वाले हैं, ठीक है जी। और यहाँ पर एक्स्ट्रा डे की यदि हम बात कर लें तो यहाँ पर लीप ईयर में टू होते हैं। तो गाइज ये एक इंट्रोडक्शन लेक्चर था कैलेंडर टॉपिक का। अब इसके बाद हम नेक्स्ट वीडियो के अंदर आगे कंटिन्यू करेंगे। उम्मीद है ये इंट्रोडक्शन पार्ट ऑफ कैलेंडर आपको समझ में आ गया होगा। तो चलिए कंटिन्यू करते हैं फिर हम नेक्स्ट वीडियो में। इस वीडियो में फिलहाल के लिए इतना ही। Thank you.